सो हेलो दोस्तों, welcome back to new video. तो दोस्तों, हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती की जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट एक्सटेंड की गई थी वो भी अब समाप्त होने की कगार पर पहुंच चुकी है। और जैसे ही यहां पर अंतिम तिथि नज़दीक आई तो महत्वपूर्ण आंकड़े निकल कर भी सामने आ गए। जी हाँ दोस्तों, जिन भी अभ्यर्थियों ने आवेदन किया हुआ है पुलिस भर्ती में, वो ध्यान से पूरी इन्फॉर्मेशन सुनिएगा। आप लोगों को आज पता चलेगा कि आप लोगों को एक एक सीट पर कितनी फाइट करनी पड़ेगी, कितने कुल आवेदन पहुंच चुके हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए। तो यह कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर जो है वो आज आप लोगों के लिए वीडियो बनाई जाएगी, तो ध्यान से पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग सुनिएगा। तो चलिए फिर बिना वक्त ज़ाया किए हुए जो भी इंफॉर्मेशन आई हुई है पुलिस कांस्टेबल भर्ती से रिगार्डिंग वो हम आप लोगों को बताते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो, महत्वपूर्ण सूचना आप सभी लोगों की मोबाइल स्क्रीन पर इस टाइम दिख रही होगी। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि कुल पद एक हज़ार अट्ठासी पुलिस भर्ती में आयोजित किए गए हैं। तो इन पदों के लिए जो है वो एक लाख पंद्रह हज़ार आवेदन आ चुके हैं, क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि मंगलवार को अंतिम तिथि आप लोगों को दी गई थी फॉर्म भरने की। तो हिमाचल प्रदेश में पुरुषों के सात सौ आठ और महिला कांस्टेबल के भरे जा रहे हैं तीन सौ अस्सी पद। और ऑनलाइन आवेदन करने का अभ्यर्थियों के पास मंगलवार को जो है वो अंतिम दिन था। तो हिमाचल में एक हज़ार अट्ठासी पुलिस कांस्टेबलों की भर्ती के लिए करीब एक लाख पंद्रह हज़ार आवेदन जो है वो पहुंच चुके हैं, यानी एक पद के लिए एक सौ पाँच अभ्यर्थी जो है दौड़ में होंगे। ठीक है, तो राज्य लोक सेवा आयोग के पास ऑनलाइन आवेदन करने का अभ्यर्थियों के जो है वो पास मंगलवार का दिन अंतिम रखा गया था। तो बीते दिनों आवेदन करने में तकनीकी समस्याएं आने पर, जैसे कि कोई ओटीपी नहीं आ रहा था और भी कुछ समस्याएं आ रही थी, जिस कारण कुछ और समय आप लोगों को दिया गया। जैसे कि हमने भी वीडियो बनाई गई थी कि अभ्यर्थियों को कुछ समय और दिया जाना चाहिए, तो फिर तारीख जो है वो आयोग की तरफ से बढ़ा दी गई थी इन फॉर्म को भरने के लिए। तो पहले आवेदन करने की तारीख इकतीस अक्टूबर को रखी गई थी। इस दौरान जो है वो बानवे हज़ार आवेदन पहुँचे थे, लेकिन जैसे ही दस बारह दिन का और समय मिला तो एक लाख पंद्रह हज़ार तक यह आंकड़ा जो है वो पहुंच चुका था। तो इस बार जो भर्ती आप लोगों की होगी उसमें लगभग एक सौ पाँच अभ्यर्थी एक पोस्ट के लिए जहां पर फाइट करेंगे आपस में। ठीक है, साथ ही साथ आप लोगों को बता दें कि लिखित परीक्षा पास करने वालों की पुलिस विभाग जो अब शारीरिक दक्षता परीक्षा लेगा और पुलिस विभाग में यह भर्ती विशेष कांस्टेबल पदनाम में जो है वो की जा रही है। तो चयनित विशेष पुलिस कांस्टेबल को नशे की रोकथाम का काम जो है वो दिया जाएगा। भर्ती पास करने वाले के लिए जो है वो डोप टेस्ट भी लिया जाएगा और 18 से 25 वर्ष की आयु जो है वो जनरल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर रखी गई थी। और चयनित विशेष पुलिस कांस्टेबल की जो लेवल तीन की सैलरी होती है बीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर चौंसठ हज़ार तक सैलरी जो है आप लोगों की यहाँ पर पे बैंड बनेगा। ठीक है, तो शारीरिक मानक परीक्षा और शारीरिक दक्षता परीक्षा से युक्त शारीरिक परीक्षण हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग की ओर से जो है निर्धारित और संचालित किया जाएगा।
और जो आदेश होंगे उसमें ऊंचाई के लिए दिए गए अंकों के सब जो है वो उम्मीदवारों को सूची प्रदान की जाएगी। ठीक है, तो यह एक इंफॉर्मेशन महत्वपूर्ण थी, सोचा आप सभी लोगों को इसके बारे में बता दें। बाकी शारीरिक परीक्षण से सफल अभ्यर्थियों को आयोग की ओर से जो है वो करवाई जाने वाली दो घंटे की अवधि की ऑफलाइन जो होती है वो बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रकार की लिखित परीक्षा जो है वो में प्रवेश दिया जाएगा। ठीक है, तो यह एक इंफॉर्मेशन जो है वो महत्वपूर्ण यहाँ पर आई हुई थी, सोचा आप सभी लोगों को इसके बारे में बता दें कि हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती में जितने भी आवेदन आए हुए हैं उनका आंकड़ा जो पहुंच चुका है वो रहेगा एक लाख पंद्रह हज़ार और एक हज़ार अट्ठासी पोस्ट हैं। इसके मुताबिक एक सौ पाँच अभ्यर्थी जो वो इस एक पोस्ट की दौड़ में होंगे, यानी आप लोगों को एक सौ पाँच अभ्यर्थियों के साथ फाइट करने के बाद उनसे आगे निकलना होगा, तभी आप यह पोस्ट जो है वो पा सकते हो। तो यह इन्फॉर्मेशन महत्वपूर्ण थी, सोचा आप सभी लोगों को इसके बारे में बता दें।